नमस्कार मैं दिपाली अब सभी का स्वागा दिपाली आइस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन अनिकी 18 सेप्टेंबर 2003 इस कैसा जाने वाला है तो चलिए शुरुआत करते हैं में शार्शी वालों के साथ में शार्शी वालों अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन positivity को embrace करके आगे बढ़ने का है समानता जाएगा आज का दिन कुछ खास उतार चड़ाव चीजों में देखने को नहीं मिलेगा प्रोफेशनली नए अवसर या नए आयाम टच कर सकते हैं या नए अवसर आज के दिन आपको मिल सकते हैं लेकिन explore करना और right दिशा में उसको आगे लेकर जाना यह आपके उपर निरभर करता है लंबे से चल रहा पारिवारिक तनाव साज़ा होता हुआ नजर आएगा legal trouble या legal कोई court case या कोई बाधर चल रही थी तो उसमें भी अप समधान निकलने की परिस्टिती बनती हुए नजर आएगी किसी व्यक्ति विशेश्ट की तरफ से आपको कोई बहमूल राय मिल सकती है जो आपको इस situation से निकालने में काफी जादा महत्रपूर्ण लाबकारी साबित हो सकती है बात करते हैं व्रिशब राशी वालों के लिए आपके लिए situations व्रिशब राशी वालों बिलकुल सही रहेगी अनुकूलता बनी रहेगी मना आपका शांत रहेगा विचारों में प्रबलता देखने को मिलेगी पराक्रम में वृद्धी रहेगी लंबे समय से जल रहा है पारिवारिक तनाव आपका भी ठीक होता हुआ नजर आएगा और पूरी तरह से एक एग्जांपल देते हुए परिवार में आज के दिन कोई कॉइडेंटली आपको महतवपून तरीके से एक निर्देश लेना है कोई सेजैस्टन किसी को देना है या पूरे परिवार के हित को ध्यान में रखते हुए एक निरनया आप ले सकते हैं बात करत है कि आपने इतनी चीज़ों को इंब्रेस करते हुए चल रहे हैं माता पिता के स्वास के प्रती थोड़ा सा सजग या सचेत रहने की ज़रूरत है और अगर देखें प्रोफेशनली आपके लिए हल्प इंडिकेटिव है जो लोग कंट्री से बाहर मुव करने की सोच रहे हैं या सिटी चेंज करने की सोच रहे हैं उनके लिए उप्शन अब तयार होते हुए नजर आएंगे प्रोफेशनली आपके लिए चीज़या नुकूल हैं साथे साथ बिजनस विस्तार के बारे में अगर सोच रहे थे और निजी अवेवसाय में कुछ ना कुछ एक्स्पैंश अपने आपको और पॉजिव बनाते हुए सब तरफ से आपको एक कोलाबुरेटिव अप्रोच लेकर परिवार के हितों को ध्यान में रखकर कोई न कोई एक निरना लेने की आज के दिन जरूरत है कामकाज में परिस्तितिया नुकूल रहेंगी कुछ खास नया भी देखने को नहीं मिलेगा लेकिन अप्रक्टिविटी इंटाक्ट रहेगी साथी साथ आज के दिन आपके जो आप्शन्स आप लाइफ में लेना चाहते हैं चाहे पर्सनल लाइफ में हो चाहे प्रफेशनली उनको सोच समझ के लेने की जरूरत है बात करते हैं सिंग राशी वालों क आज के दिन की में बात करूं तो आज का दिन निवेश पॉंट अविव से काफी अधा अच्छा माना जा सकता है साथी साथ लॉंग टर्म फिनांशल प्लांस भी या गोल्स अगर आपके हैं तो आपके अरेस्ट होते हुए नजर आएंगे उसमें कहीं न कहीं कंट्रोल बन आप आएंगे एक्जिक्यूशन लेविल की स्ट्राटेजी आज के दिन आपको लागू करने की जरूरत है पारिवारिक स्थिरता पारिवारिक सपोर्ट बना रहेगा मन आपका शांत रहेगा विचार आपके प्रबलतम शिखर को छूते वे नजर आएंगे इंडिटालिट परिस्थितियां अनुकूल है मन आपका शांत है विचारधारा है आपकी प्रबल है confidence लेविल में इज़ाफा होते हुए देखेंगे समानता जाएगी आज की परिस्थिति कामकाज में आप अपने लिए अच्छी परिस्थिति अल्रड़ी क्रियेट कर चुके हैं पदोनित आज के दिन आपके लिए positivity इंडिकेटिव है बात करते हैं तुलराशी वालों के लिए तुलराशी वालों चीज़ें situations परिस्थिति अनुकूल है मन आपका शांत है लंबे समय से चल रहा कोई भी अगर आप ऐसा कोई project है कोई आपकी planning है कुछ आप अपने लिए करना चाहत है और चलते चलते चीज़ों में विराम या विश्राम लग जाता है या फोर एनी एक्स वाई जी रीजिन अगर आप उस चीज़ को नहीं पूरा कर पाते हैं तो आपके जो लॉंग held up project से अब वो आगे टेक अप होने शुरू होंगे साथ जो लोग विदेश में रहने के काम करने के एकशुक हैं उनके लिए भी परिस्तिती अनुकूल होती हुए नजर आएंगी बात करते हैं व्रश्चिक राशी वालों के लिए व्रश्चिक राशी वालों आपके लिए situations अनुकूल है positive है मन आपका शांत है काफी काबिले तारीफ है कि आपने लिए अच्छी परिस्तिती खुद बनाई है मन को शांत रखिए विचारों को प्रबलतम शिखर पर लेकर जाने के लिए confidence लेविल में आज के दिन आपको उजाफा करने की जरूरत है अपने आपको negativity से दूर रख सकते है कारेशेत्र में भी अगर conflicting सेनारियो है तो थोड़ा सा ब्रेक लेन साने पे काम करें साथी साथ स्वास संबंदी चिंता हैं सेकेंड हाफ के बाद आपको परिशान कर सकती है तो खान पान पर नियंद्रन रखने की जरूरत है बात करते हैं धनूराशी वालों के लिए धनूराशी वालों आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन positivity को embrace करन की मन आपका शांत रहेगा lifestyle improvement techniques पे आज के दिन आप भी काम करते हुए नजर आएंगे हाला कि second half के बाद थोड़ा सा आपका जो schedule है वो इदर से उदर हो सकता है disorganized हो सकते हैं मन अशाल्थ हो सकता है लेकिन चुकि आप इतने दिनों से काम काज में लगे हुए हैं तो ये natural process को ही इसको समझते हुए आज के दिन आपको आगे बढ़ाना चाहिए बात करते हैं मकर राशी वालों के लिए आपके लिए नुकुलता बढ़ी रहेगी कुछ खास नयापन नहीं है चीजन जैसी चल रहे हैं चलती रहेंगी समानिता है अच्छी परिस्तिती है पराकरब में भी वृद्धी है confidence level में भी जाफा है परिवार का भरपूर सपोर्ट बना हुआ है नई चीजों पर विचार अची परिस्तिती है इसी तरह से चलते चलिए आपके लिए शुबता सब तरफ से जीवन में इंडिकेटिव है बात करते हैं कुम राशी बालू के लिए कुम राशी वालूँ आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन positivity को embrace करियो आज का दिन अपनी मन को शान्त रखी आगे बढ़ते चलिए, सब तरफ से आपके लिए लाबदायक परिस्टिती बनती हुई नजर आएगी, लंबे समय से चल रहा कोई पारिवानिक तनाव अगर कोट में है तो उससे भी आपको राहत मिलती हुई नजर आएगी, आज के दिन कॉम्मिनिकेशन को प्रिस्टिल क्ल खान पान पे विशेश द्यान देने की भी आवशक्ता पड़ सकती है, बात करते हैं मीन राशी वालों के लिए, अनुकूलता बनी रहेगी मीन राशी वालों आपके लिए कुछ खास नयापन नहीं है, बहुत अच्छी परिस्टिती जिस तरह से चल रही है, वो भी आपके करने का जो जजबा है, जो कॉंफिडंस लेवल है वो अब आप में आच चुका है, जो लोग रैलोकेट करने की सोच रहे थे, इस्थान परिवरतन, इस्थान आंतरन या विदेष कमन या विदेष में रहने के जो परिस्तिती पर आप विचार कर रहे थे वो आप सिटुए